विशाल समंदर में जहाँ कोई नहीं जाता, वहाँ कुछ विशाल मछलियाँ रहती थीं। उन्हीं में से एक थी आभा और उसका बेटा छोटू। वो लोग गहरे समंदर में रहते थे। एक दिन जब आभा सो रही थी, तब छोटू वहाँ से भाग निकला। जब तक माँ सो रही है, मैं घूमकर आता हूँ। छोटू घूमते घूमते समुद्र के तट के पास पहुँचा, जहाँ मछुआरों ने जाल बिछाया हुआ था। उन्हीं में से एक मछुआरा था रमन, जिसने छोटू को पकड़ लिया। अरे देखो देखो, मेरे हाथ कितनी बड़ी मछली लगी है। आज तो मुझे अच्छा पैसा मिलेगा। रमन अच्छी कमाई की खुशी में नाचते हुए तट पर पहुँचा, पर उसे क्या पता था कि समंदर में क्या चल रहा है। वहाँ आभा अपने बेटे को ढूंढते हुए तट की ओर चली आई।
छोटू बेटा, कहाँ है तू? छोटू? छोटू!
तभी आभा ने देखा कि एक मछुआरे ने समुंदर में जाल डाला हुआ था। आभा डर गई।
कहीं छोटू को किसी मछुआरे ने तो नहीं पकड़ लिया? नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। पर अगर ऐसा हुआ तो?
ये सोचकर आभा ने उस मछुआरे का जाल खींच लिया। मछुआरे की नाव पलट गई और वो पानी में गिर गया। इतनी बड़ी मछली को देखकर मछुआरा डर गया। बचाओ बचाओ बचाओ! आभा ने मछुआरे को कुछ नहीं किया, वो दूसरे मछुआरे के पास बढ़ गई। आभा ने उसका भी जाल खींचकर उसे पानी में गिरा दिया। एक एक करके आभा ने सभी मछुआरों को पानी में गिरा दिया। जब मछुआरे तट पर पहुँचे तो वो बहुत परेशान थे। आखिर इतनी बड़ी मछली आई कहाँ से? लेकिन ये हम सबके जाल खींचकर हमें गिरा क्यों रही है? मुझे लगा था कि ये मुझे खा ही लेगी। वो सब छोड़ो, अगर हम सब मिलकर इस मछली को पकड़ें तो सोचो हम सबका कितना मुनाफा होगा। और तो और हम सब पेपर में भी आएँगे। लेकिन हम इतनी बड़ी मछली को जाल में कैसे पकड़ेंगे? मुझे पता है इसे कैसे पकड़ना है। मछुआरों ने एक क्रेन मंगवाया और उस क्रेन के हुक पर उन्होंने एक छोटी सी मछली लटका दी और क्रेन को पानी में डाल दिया। कुछ देर बाद आभा का ध्यान हुक पर लटकी हुई मछली पर गया।
लगता है इसे भी मछुआरों ने पकड़ लिया। मुझे इसे छुड़ाना होगा।
आभा उस छोटी सी मछली की मदद करने के लिए हुक के पास पहुँच गई। जैसे ही आभा उसे अपने मुँह से निकालने वाली थी, मछुआरों ने क्रेन को ऊपर खिंचवा दिया और आभा पानी से ऊपर आ गई। आभा तड़पने लगी, पर अब भी उसमें बहुत ताकत थी। आभा ने अपनी पूरी ताकत से हुक को नीचे खींचा और क्रेन के टुकड़े टुकड़े हो गए।
गई भैंस पानी में। तभी आभा सतह के पास आई। मछुआरे उसे देखकर डरकर भागने लगे।
डरो मत, मैं तुम जैसी खूनी नहीं हूँ। मैं तुम लोगों को नहीं मारूँगी।
फिर तुम गहरे समंदर से यहाँ क्यों आई?
तुम लोगों की वजह से। तुम लोगों ने मेरे बेटे छोटू को पकड़ लिया। मुझे मेरा छोटू वापस चाहिए। अगर मुझे मेरा छोटू वापस नहीं मिला तो मैं तुम सबको मछली पकड़ने नहीं दूँगी।
आभा की बात सुनकर मछुआरे आपस में बात करने लगे। लगता है रमन को जो बड़ी मछली मिली थी वो इसका बेटा छोटू है। हमें इसका बेटा लौटा देना चाहिए, तभी ये हमें जीने देगी। उनमें से कुछ मछुआरे गाँव में गए और रमन को सब बता दिया। फिर वो मछुआरे रमन के साथ उस बड़ी मछली को तट की ओर लेकर आए। छोटू को देखकर आभा खुश हुई। अच्छा है रमन ने इस मछली को पानी से नहीं निकाला। रमन ने उस मछली को समुंदर में छोड़ दिया और आभा ने अपने बेटे को गले लगाया। फिर वो दोनों साथ साथ गहरे समुंदर की ओर लौट पड़े।